हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएँ।
Jyotish Ratan Kendra channel पर हमारे आप सभी प्रिय श्रोतागणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को बहुत बहुत प्यार भरा नमस्कार। तो साथियों, आज हम इस कार्यक्रम में आपके साथ चर्चा करने वाले हैं आपके अपने मंथली राशिफल के विषय में, यानी कि मासिक राशिफल कहें या मंथली राशिफल। और ये मंथली राशिफल साथियों अगस्त 2023 का है। और अगस्त 2023 में ग्रहों की गोचर में जो स्थिति रहेगी, पहले तो हम उसको स्थिति को आपको बताएंगे, उस स्थिति से आपको, ग्रहों की स्थिति से आपको अवगत कराएंगे और उसी के आधार पर हम आपको बताएंगे कि आपको इस अगस्त 2023 में किस प्रकार के रिजल्ट्स मिलने की पॉसिबिलिटीज़ ज़्यादा हैं। और लगन राशि पर आधारित है ये पूरा कार्यक्रम। और आज जो हम चर्चा करेंगे आपके साथ इस कार्यक्रम के दौरान, जो वृश्चिक लगन राशि के हमारे मित्र हैं उनके विषय में चर्चा करेंगे, यानी कि जिनका स्कॉर्पियो असेंडेंट है, स्कॉर्पियो असेंडेंट पर्सन्स जो हैं उनके विषय में हम बताएंगे कि अगस्त 2023 आपके लिए किस प्रकार का रहने वाला है ग्रहों के आधार पर गोचर में। तो प्रिय साथियों, ये तो बात ये एक हुई। दूसरी बात ये भी है कि आप देख पा रहे होंगे ठीक हमारे पीछे स्क्रीन पर एक चार्ट डिस्प्ले हो रहा है, उसमें ग्रहों की स्थिति को पूर्ण रूप से दर्शाया गया है स्पष्ट रूप से। तो ये हमने जो किया है चार्ट डिस्प्ले, ये आपकी सुविधा के लिए किया है कि जो हम ग्रहों की स्थिति से आपको अवगत कराएंगे अब आगे, उसमें अगर कहीं कोई चीज आपकी चीज़ समझ में नहीं आती है तो आप चार्ट में देख सकते हैं कि कौन सा ग्रह किस ग्रह में किस भाव में बैठा है, किस ग्रह के साथ उसका संबंध बन रहा है। लेकिन क्या है कि जहां पर जो ग्रह ये बैठे हैं, इनमें से कुछ ग्रह ऐसे भी हैं कि इस माह अगस्त 2023 में अपना राशि का परिवर्तन करेंगे, उससे हम आपको अवगत कराएंगे संक्षेप में। तो आइए सबसे पहले ग्रहों की स्थिति से आपको अवगत करा देते हैं गोचर की। तो सबसे पहले जो ग्रहों के राजा हैं सूर्य, उनकी बात करते हैं। देखिए, अभी सूर्य जो हैं वो कर्क राशि में चल रहे हैं, जहां पर आप बैठे हुए उनको देख रहे हैं। लेकिन ये 17 अगस्त को अपनी कर्क मित्र राशि कर्क से निकल करके ये अपनी स्वयं की राशि सिंह में चले जाएंगे, जहां 5 नंबर लिखा हुआ है, और फिर माह के अंत तक वहीं रहेंगे। अब बात आगे करेंगे मंगल की। अभी जो फिलहाल में मंगल वर्तमान में अपनी मित्र राशि सिंह में बैठे हुए हैं आपके दशम भाव में, टेंथ हाउस में। लेकिन ये 18 अगस्त को मार्गी और उदय अवस्था में राशि परिवर्तन करते हुए अपनी मित्र राशि सिंह से निकल करके अपनी शत्रु राशि कन्या में प्रवेश करेंगे, जहां पर 6 नंबर लिखा है, यानी कि एकादश भाव इलेवेंथ हाउस में ये प्रवेश कर जाएंगे। आगे बात करें और फिर माह माह के अंत तक वहीं रहेंगे। आगे बात करेंगे बुध ग्रह की। तो देखिए, बुध ग्रह अभी जो आप देख रहे हैं बैठे हुए, वो सिंह राशि में बैठे हैं, 5 नंबर जहां लिखा है टेंथ हाउस में, और ये पूरे माह यहीं पर रहेंगे, इसी राशि में रहेंगे, इनका राशि परिवर्तन नहीं करेंगे। लेकिन 23 अगस्त को ये वक्री चाल चलना आरंभ कर देंगे, यानी कि रेट्रोग्रेड पोजीशन, उल्टी चाल।
और 31 अगस्त को ये पश्चिम में अस्त हो जाएंगे। ये बुध की स्थिति रहेगी, क्योंकि सूर्य के साथ इनकी नज़दीकी डिग्री इनकी बहुत क्लोज हो जाएगी और जैसे ही क्लोज होगी तो ये 31 तारीख को अस्त हो जाएंगे बुध। आगे बात करते हैं गुरु बृहस्पति की। गुरु बृहस्पति जो हैं वो अपनी मित्र राशि मेष में सिक्स हाउस में बैठे हुए हैं, मार्गी और उदयावस्था में, और बने रहेंगे इसी प्रकार, कोई राशि परिवर्तन नहीं करेंगे गुरु बृहस्पति इस माह। लेकिन जहां बैठे हैं ये वहां पर राहु भी बैठे हैं और राहु के साथ इनकी युति है, संबंध बना हुआ है और राहु इनके समग्रह हैं और राहु जो है वो महापापी और महाक्रूर ग्रह हैं। तो इस वजह से राहु और बृहस्पति का जो मिलन है इसके कारण चांडाल दोष का निर्माण हो गया है, जिसके कारण जातकों को चांडाल दोष के कारण अच्छे परिणाम प्राप्त नहीं होते हैं। जब जब भी ये चांडाल दोष का निर्माण होता है, चाहे जातक की कुंडली में हो चाहे गोचर में हो, किसी भी भाव में हो, और जिस भाव में भी होगा उसी भाव से संबंधित अशुभ परिणाम ये देते हैं। लेकिन आप बिल्कुल निश्चिंत रहें, बिल्कुल परेशान ना हो। अंत में हम आपको बहुत सरल और आसान इनकी रेमेडीज़ देने वाले हैं, वो आप कीजिएगा, निश्चित रूप से आपका समय बहुत आसानी से और बड़े आराम से निकलेगा। अब बात करेंगे शुक्र ग्रह की। शुक्र ग्रह जो हैं अभी आप देख रहे हैं कर्क राशि में बैठे हुए सूर्य के साथ, लेकिन ये सात तारीख को, सात अगस्त को ये अपनी शत्रु राशि सिंह से निकल करके यहाँ पर आएंगे, वक्री अवस्था में हैं और वक्री अवस्था में ही ये यहाँ पर प्रवेश करेंगे कर्क राशि में, और पूरे माह ये इसी प्रकार यहाँ बने रहेंगे, उल्टी चाल चलते रहेंगे। अब बात करते हैं शनि ग्रह की। शनि ग्रह जो हैं अपनी स्वयं की राशि कुंभ में बैठे हुए हैं, जहाँ पर ग्यारह नंबर लिखा हुआ है चौथे भाव में, चतुर्थ भाव में, फोर्थ हाउस। लेकिन ये उदय और वक्री अवस्था में है, यानी कि उल्टी चाल चल रहे हैं ये भी। तो शनि उल्टी चाल चल रहे हैं, उधर शुक्र की भी उल्टी चाल है और बुध भी जो है वो तेईस तारीख को उल्टी चाल चलना आरंभ कर देंगे। तो तीन तीन ग्रह उल्टी चाल उनकी रहेगी इस माह। तो शनि जो है अपना राशि परिवर्तन नहीं करेंगे, इसी राशि में बने रहेंगे वक्री स्थिति में और उदय अवस्था में। आगे बात करते हैं केतु की। केतु जो है वो भी अपनी मित्र राशि तुला में द्वादश भाव में बने रहेंगे पूरे माह इसी प्रकार। और राहु की बात कर लेते हैं अंत में कि राहु जो है वो अपनी शत्रु राशि मेष में छठे भाव में अपने समग्रह बृहस्पति के साथ बने हुए हैं और जैसा मैंने कहा कि चांडाल योग का निर्माण कर रखा है उन्होंने वहाँ पर, और ये अभी इस महीने पूरे महीने ऐसे ही बने रहेंगे छठे भाव में बृहस्पति के साथ। तो मेरे प्रिय साथियों, ये थी ग्रहों की स्थिति जिससे अभी हमने आपको अवगत करा दिया है। अब हम इसी आधार पर आप अपने जो वृश्चिक राशि के हमारे मित्र हैं उनको हम भिन्न भिन्न क्षेत्रों में मिलने वाले परिणामों की जो संभावना है अधिक, उससे अवगत कराएंगे। सबसे पहले चर्चा करेंगे आप वृश्चिक लगन राशि के जो जातक हैं उनके करियर के को लेकर के, यानी आपका जो प्रोफेशन है, जो भी व्यवसाय आप कर रहे हैं, रोजगार करते हैं या व्यापार करते हैं, एक ही बात है, क्योंकि ग्रहों का सपोर्ट होगा तो दोनों को होगा, नहीं होगा तो चाहे आप रोजगार में हैं या व्यापार में नहीं होगा। तो अब आपको वही हम बात बताने जा रहे हैं। देखिए, एक तारीख से लेके महीने की, अगस्त एक तारीख से लेकर के, एक अगस्त से लेकर के और सत्रह अगस्त तक के जो बीच का समय है, ये समय आपके लिए थोड़ा सा ऐसा रहेगा कि एक तरीके से हम आपको बता दें कि संघर्ष में से रास्ता निकलेगा, यानी कि आपको परिश्रम भी करना पड़ेगा और आपको सामने से अप, अपने लिए पॉजिटिव रिजल्ट्स भी आते हुए दिखेंगे। लेकिन संघर्ष के बावजूद अगर आप बीच में कहीं अपना आपने परिश्रम में कुछ ढील कर दी तो अब आप ये भी महसूस करेंगे कि अब आपसे जो आपके परिणाम हैं, जो बेटर रिजल्ट्स हैं, वो दूर हो रहे हैं। तो ये चीज़ रहेगी एक अगस्त से सत्रह अगस्त के बीच में। सत्रह अगस्त से परिस्थितियां बदलेंगी आपके कार्य क्षेत्र में। क्या होंगी कि सबसे पहली बात तो जो शत्रु आपके ऊपर हावी होने की कोशिश कर रहे थे वो भी शांत होंगे और आपका सामना नहीं कर पाएंगे महामध्य से महाअंत के बीच में। एक फ़ायदा ये होगा। दूसरा ये होगा कि सूर्य क्योंकि वहाँ पर आ जाएंगे तो आपको कोई बहुत अच्छा अवसर मिल सकता है आपकी उन्नति को लेकर के। अगर आप व्यापारी हैं तो कोई बहुत बड़ी डील आपकी हो सकती है या बहुत अच्छा ऑर्डर आपको कहीं से मिल सकता है, यानी कि ग्रोथ आपकी माह के मध्य से आरंभ है, चाहे आप रोजगार में हैं या व्यापार में। और अगर आप रोजगार में भी हैं तो वहाँ पर भी उन्नति के रास्ते आपके लिए खुलेंगे और अचानक आपको कोई प्रमोशन भी मिल सकता है। लेकिन ये प्रमोशन जो मिलेगा इसमें थोड़ा सा ऐसा नहीं है कि भाई पदोन्नति मिल गई अब उसको एंजॉय कर रहे हैं। एंजॉय तो एक अलग चीज़ हो गई, लेकिन आपको उसमें रिजल्ट्स भी देने पड़ेंगे, कुछ परेशानियां भी आपके सामने आएंगी। जैसे जैसे आदमी की पदोन्नति होती है उसकी जिम्मेदारियां भी बढ़ती हैं, चैलेंजेस भी बढ़ते हैं और वही स्थिति आपके सामने आएगी। बात कर लेते हैं आपकी इनकम की और आपके सुख सुविधाओं की। तो जहाँ तक इनकम का प्रश्न है प्रिय साथियों, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इनकम आय तो आपको होती रहेगी माह के आरंभ से लेकर के माह के मध्य तक, कोई दिक्कत नहीं है, बल्कि ये इनकम जो है आपको तेईस अगस्त तक आराम से होती रहेगी। आय में हमें किसी प्रकार की कोई कमी नज़र नहीं आती है। और जहाँ तक सुख सुविधाओं का प्रश्न है साथियों, तो आप वृश्चिक लगन राशि के जो जातक हैं, सुख सुविधाओं का अभाव या तो रहेगा या आप उनका लाभ ले नहीं पाएंगे। लेकिन किसी भी कारण, कोई भी कारण बने, सुख सुविधाओं से थोड़ा सा वंचित आप रहेंगे इस महीने। और अभी आगे भी कुछ ऐसी ही स्थिति नज़र आती है आने वाले समय में भी। लेकिन क्योंकि आपका फोकस पूरा अपने करियर पे होगा तो इसलिए आप भी इन चीज़ों को ज़्यादा महसूस नहीं करेंगे। आगे बात करते हैं प्रेम संबंधों की। प्रेम संबंध कैसे रहेंगे? प्रिय साथियों, आपसे बताना चाहते हैं, बड़े स्पष्ट रूप से कहना चाहते हैं कि देखिए, प्रेम संबंध अगर आपके पहले से चल रहे हैं तब तो मैं ये कहूँगा यहाँ पर कि उन प्रेम संबंधों में कोई बहुत आपको प्रोग्रेस हो या आप उसको बहुत एंजॉय करें, ऐसी स्थिति नज़र नहीं आती। क्योंकि यहाँ पर जो मैं देख पा रहा हूँ ग्रहों की स्थिति के आधार पर, मैं बार बार रिपीट भी कर रहा हूँ अपनी इस चर्चा में कि आपका अधिक फोकस अपने करियर पर ही ज़्यादा रहेगा।
मतलब ज़्यादातर आप अपने करियर में ही अपने आप को इन्वॉल्व रखेंगे, और क्योंकि जब बा, बात प्रोग्रेस और उन्नति की भी आ जाती है तो सारा फोकस व्यक्ति का उधर ही ज़्यादा रहता है। तो इसलिए प्रोग्रेस आपकी लव अफेयर्स में नहीं है इस माह। और जो करना चाहेंगे भी, जिनका नहीं भी है पहले से, और वो कहीं अगर कोशिश करते हैं तो उनको कोशिश जो कर रहे हैं वो उसमें सफलता प्राप्त हो, इस प्रकार का योग नहीं है। आज आगे बात करेंगे कि अगर आप वृश्चिक लगन राशि के जो जातक हैं, अगर आप मैरिड पर्सन्स हैं, चाहे आप विमेन हैं, चाहे आप मैन हैं, चाहे आप मतलब पुरुष हैं या आप महिला हैं, तो आपका कैसा रहेगा आपको बताना चाहते हैं। पहले सत्रह दिन, एक अगस्त से लेकर सत्रह तारीख तक का जो समय है, इसमें थोड़ा सा आपको वैवाहिक सुखों में कमी रहने के संकेत हैं। लेकिन महामध्य से और महाअंत के बीच में का जो अवधि है ये, इसमें आपका वैवाहिक जीवन सामान्य रूप से चलता रहेगा, बिना किसी परेशानी के, बिना किसी रुकावट के। और अब बात करते हैं आगे, आप जो स्टूडेंट्स हैं वृश्चिक लगन राशि के, उनके लिए कैसा रहेगा, उनकी स्टडी को लेकर के रिजल्ट्स कैसे रहेंगे। प्रिय साथियों, आपको बताना चाहते हैं कि देखिए, यूँ तो पूरे माह आप वृश्चिक लगन राशि के जो जातक हैं उनकी पढ़ाई में कुछ ना कुछ कमियां दिख रही हैं, होती रहेंगी परेशानियों के रूप में या कठिनाइयों के रूप में, जैसा मर्जी आप समझ लें। लेकिन ये महामध्य के उपरांत, यानी कि महामध्य से और महाअंत के बीच में ये समस्याएं कुछ और अधिक बढ़ेंगी आपके लिए, स्टूडेंट्स के लिए। तो यहाँ पर उपाय भी आपको देंगे कि कौन से वो उपाय करें जिससे आपकी स्टडी कंटिन्यू हो सके और आप अच्छे परिणाम प्राप्त कर सकें। तो इसलिए परेशान ना हो, लेकिन हाँ सचेत करना चाहते हैं आपको, क्योंकि ग्रहों का आपको सपोर्ट नहीं मिलेगा, आपको ही जो कुछ करना है करना है अपने दम पर। तो मेरे प्रिय साथियों, उपाय भी देंगे, उपाय करेंगे तो आपको फिर उसमें लाभ मिलेगा। अब बात करते हैं संतान को। संतान की भी बात माता पिता को बताना चाहते हैं। वृश्चिक लगन राशि के जो जातक हैं, अपनी संतान के लिए उनसे कहना चाहते हैं कि देखिए, जितनी आपकी संतान परिश्रम करेगी उसके अनुसार आपको परिणाम प्राप्त नहीं हो पाएंगे अपनी संतान के द्वारा। अभी थोड़ा समय लगेगा, लेकिन उपाय जो हम देने जा रहे हैं, अगर आपने वो उपाय करवाए अपने बच्चों से, अपनी संतान से, तो निश्चित रूप से उसमें सुधार आपको दिखाई देगा और अच्छे रिजल्ट्स भी आपको मिल जाएंगे अपने बच्चों के द्वारा। आगे बात करते हैं स्वास्थ्य की। स्वास्थ्य कैसा रहेगा? देखिए जी, जहाँ तक इंडाइजेशन का प्रश्न है, यानी कि पेट से, एब्डोमेन से रिलेटेड, स्टोमक से रिलेटेड प्रॉब्लम्स कुछ ज़्यादा दिखती हैं, उनका आप यानी कि खान पीन का ध्यान रखना होगा वृश्चिक लगन राशि के जातकों को। और कोई भी बदपरहेजी करना आपके लिए नुकसानदायक साबित हो सकता है। तो स्वास्थ्य की तो ऐसी स्थिति रहेगी, लेकिन हाँ, माह मध्य से माह के अंत के बीच में ये है कि अगर थोड़ा स्वास्थ्य बिगड़ेगा भी तो थोड़ा बहुत उपचार करेंगे तो आपको उसका रिलीफ भी बराबर मिलेगा। प्रिय साथियों, ये तो हमने जो बातें बताई ग्रहों के आधार पर, अब हम आपको देने जा रहे हैं रेमेडीज़, कौन से उपाय आपको करने चाहिए कि जिनके करने पर आपको बहुत अच्छे परिणामों की प्राप्ति हो पाएगी। तो सबसे पहला उपाय ये है कि शनिवार के दिन प्रातः स्नान करने के उपरांत आप एक तो राहु के मंत्रों का जाप जरूर कर, राहु के मंत्र का जाप तो आपको नित्य प्रतिदिन करते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा, उसमें सोमवार और शनिवार का कुछ नहीं है, आप डेली कीजिएगा। ओम राम राहवे नमः, बड़े आराम आराम से मनी मन में, होठों के अंदर, आवाज़ बाहर नहीं निकलना चाहिए। एक माला कम से कम जरूर कर लें सुबह स्नान आदि से निवृत्त होके। दूसरा, शनिवार के दिन तांबे के कलश में जल भर करके उसमें दूर्वा घास अपना रख दीजिए और स्नान आदि से फ्री होकर के, निवृत्त होकर के आप उसको जा कर के पीपल के वृक्ष में चढ़ा दीजिए जल को। ये दूसरा उपाय है। और तीसरा उपाय क्या है? तीसरा उपाय ये है कि माँ दुर्गा सप्तशती का पाठ करें या माँ दुर्गा चालीसा का पाठ करें, माँ दुर्गा की आरती भी अवश्य करें। देखिए आपको बहुत अच्छे परिणामों की प्राप्ति हो पाएगी। और इसके अतिरिक्त अगर आप चाहते हैं कि स्वास्थ्य भी अच्छा रहे तो आप बृहस्पति के दिन केले के वृक्ष की पूजा जरूर कर लें और हनुमान जी की पूजा भी नियमित रूप से करें। बहुत अत्य-, अत्यधिक लाभ आपको प्राप्त होगा अगर हनुमान जी की भी पूजा करेंगे। हनुमान जी को भी प्रसन्न करना है आपको। तो मेरे प्रिय साथियों, ये था वृश्चिक लगन राशि के जातकों का मंथली राशिफल अगस्त 2023 का। अगर आपको ये अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें और अधिक से अधिक मात्रा में आप इसको शेयर करें अपने मित्रों में, ताकि वृश्चिक लगन राशि के जो आपके मित्रगण हैं वो भी इसका लाभ ले सकें। और यदि आप चाहते हैं आने वाले दिनों में जो भी एस्ट्रोलॉजी के टॉपिक पर हमारे वीडियोस बनेंगे वो नोटिफिकेशंस के साथ सीधे आप तक पहुंच पाएँ, तो उसके लिए आप बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए। इसी के साथ अब हम अपनी वाणी को यहाँ पर विराम देना चाहेंगे और अपने आप सभी मित्र, प्रिय मित्रों से भी इजाज़त लेना चाहेंगे। इसी के साथ आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।